नमस्कार दोस्तों मून्स किचन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे खरना को देखते हुए एक एनरजी बुस्टर ड्रिंक या कह लिए आप काढ़ा उसमें हमें क्या क्या चाहिए वह हम आपको बताते हैं सबसे पहले तो विटामिन से के लिए तो हम आप नीबु लि चलेगा आठ नौ है काली मिर्च थोड़ी सी है यह अल्दी दो हमने लिया है लौंग एक हमने लिया इलाइची और थोड़ा सा हमने लिया है जिंजर तो यह सब को हम पहले कुट लेंगे पुटने के बाद एक ग्लास पानी में इसको हम अच्छे से उबालेंगे चूंकि य कि आप वैसे पीना चाहें तो इसे पी सकते हैं और शहर डाल के पीना चाहें तो आप शहर डाल के भी सकते हैं शुगर डाल के पिना चाहें तो आप शुगर डाल के भी सकते हैं तो चलिए हम बनाते हैं एनरजी बुस्टरिंक तो एक ग्लास पानी को हमें हमें सबसारे मसाने को डालेंगे और खुलाते-खुलाते हम उसको पौन स्ख़ीन करेंगे , फिर हमें उस काड़े को पीना है देखिए सारी चीजों को हम इसमें डालेंगे और डालके खलवत्ते में डालके इसको हम पाउडर बनाएंगे कुटलेंगे और कुटने के बाद हम इसको डालेंगे एक गलास पानी में उबालने के लिए ऑब हम चड़ाएंगे एक ग्लास पानी को गज़ेंगे और इसके बाद इसमें तोड़ास पानी घरम हो जाएगा-उबलने लगे नहीं तो जो कूट के रखे हैं काड़ा का सामाल इसको हम डालेंगे अब देखिए हम सारे इसको इसमें चाई की गंजी में डाल देगे काड़ा के मसाला को काड़ उुड़ा काड़ा का सामाल कुछ एदाभ रखो कार्मेश के ज्याइख सेश कि बचला मुड़ा का सिशू, दोला स jużतना है को आ़ाको कॺिस्पिस क काड़ा, धूगर छımızı उलाता हैं, को कि अबया हैं कि अलावार और रहां। उल्चरा शोकी अब इसको हम उबालेंगे अच्छे से एक कप पॉन कप बचेगा तब हम इसका उप्योग देखिए बहुत अच्छे से उबल रहा है काढ़ा और अच्छा इसको उबालना है पॉन कप होते तक एक दम ताकि इसका पूरा रस उसमें पानी में आ जाए विचू की काढ़ा है त उसके बाद हमें से उप्योग में लाना है आखरी में हम नीबू डालेंगे जब उतारने के थोड़ी देर पहले जस्ट उतारते समय हम नीबू डालेंगे और उसके बाद हम डालेंगे कप में डालने के बाद हन्ये नीबू को भी हमें लास्ट में ही डालना है नीबू से व बंद करके और इसमें में डालूंगी नीवू आधी नीवू के रसकों आधी नीवू में विटा मिन्सी होता है और बाकी मसाले तो हमारे स्वास्त के लिए बहुत अच्छी चीज है कि अब हम इसको चान लेंगे कर दो कि अब हम उसमें एक जब मच यह हनी डालेंगे कि अब इसको थोड़ा मीठा करना चाहते हैं तो इसको और भी उप्यों कर सकते हैं हैं और देखिए मेरा काढ़ा बन के तयार होगी है बहुत पॉस्टिक है बहुत अच्छा काढ़ा बना है अब आप बनाईए और पीजिए दो लोगों दो टाइम ही दी आधा धा कप आप पी लेते हैं तो यह करुना काल में आपके इनर्जी को यह बुस्ट करेगा और महामारी से आपकी रक्षा होगी तो यह कढ़ा जरूर पीए आप इसमें सारे पोस्टिक तक्व हैं अब उमीद करती हूं कि मेरा कढ़ा आपको ब जर जर वाइम ही आपको करता है